हेलो एवरेवन वेलकम और वेलकम बैक टो माई चैनल आज मैं आपके लिए बहुत ही यूसफुल वेडियो लेके आई हूँ इस वेडियो मैं मैं आपको बताने जा रहे हूँ कैसे आप अलो वेरा का यूज करके आपने बालों को हेल्दी सिल्की साइनी रख सकते हैं यह क्लिप अलो वेरा का यूज करने के बाद हैर को वाश करने के बाद का है आप देख सकते हैं मेरे बाल किती ज्यादा सूजे वे सिल्की और साइनी लग रहे हैं तो बिना वक्त को बरबात की हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहला हम अलोवेरा के स्टेम को लेंगे और उसे साफ पानी से अच्छे से साफ कर लेंगे मैंने एक एक करके सारे स्टेम को साफ कर लिया था फिर एक चाको की मदद से इसके पलप को निकाल लेंगे सबसे पहले मैंने इसके साइट को कट किया और इसके काटे के साइट को भी हटा देंगे और चाको की मदद से इसके पलप को निकाल लेंगे और उसे ब्लेंडिंग जा की अच्छा माना जाता है ये हैर को ड्राइव होने से रोगता है और ये हमारे बालों में स्क्रब का भी काम करता है और ये बालों के इचिंग को दूर करता है और ये oily hair को भी clean करता है ये बालो को मजबूत बतान बनाता है और ये hair fall को भी सही करता है अलोबेरा में कई तरह के तत्व और मिंगल होते हैं जो आपके बालो को मजबूत बनाने में मदद करते हैं इसमें fatty acid और amino acid होता है और vitamin A, B12, C, E से भरबूर होता है इसके अलावा अलोबेरा में enzyme होते हैं जो fat को तोरता है और बालों से बहुत अतिरिक्त oil को हटा देता है इसे आप 30 मिनिट तक बालो में अलोबेरा जिल लगा के रखे इसके बाग सेंपू से बाल को wash कर लें अगर आप इसे सब्ते में दो बड़ लगाते हैं तो यह आपके बालो को dry होने से बचाता है और यह बहुत ही healthy बनाता है आपके बालो को आप चाहे तो इसे नाडियल तेल में मिलाके भी लगा सकते हैं आपको जितना एमांग अलोवेरा जिल का लेना है उतना ही एमांग नाडियल तेल का ले और उसे mix करके एक साथ लगाए मैं इसे अलग लगा रही हूं सबसे पहले मैं इसे लगा लूँगी अपने बालो में फिर इसे मैं सुखने के लिए आदा घंटा छोड़ दूँगी जब यह बालो में dry हो जाएगा तो फिर मैं hair oil apply करूँगी इसके बाद इसे लगा के मैं दो घंटा मैंने इसे छोड़ दिया था और फिर मैंने बाल को वाश किया सबसे पहले मैं आलोवेरा के स्टेंग को इस तरह से पूरे बालो में लगा लोगी बालो में एलोवेरा लगाने से बश्चर बना रहता है और एलोवेरा हमारे बालो के स्केल्प को बहुत ही हेल्दी रखता है इस हेर पॉल्स सम्बंधी सभी प्राप्लम को कम करता है और यह बहुत ही अच्छा नुस्का माना जाता है बालो के लिए बालो में एलोवेरा लगाने के बाद इसे कम से कम 20 मिनट तक तो जरूर चोड़े जब यह आपके बालो को वाश करेंगे तो यह बालो को अलग ही सायिन देता है अलोवेरा में बहुत सारे मिनरल पाए जाते हैं जो हमारे बालो को मज़ूद बनाने में मदद करता है बालों में अलोवेरा लगाना बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है आप चाहे तो इसमें एक अंड़ा भी बिलाके लगा सकते हैं पर मैंने इसे यह से ही लगा है था फिर मैं जो मैंने बाल लेट को ब्लेंड कर था उसे थोड़ी देर के लिए उसे छोड़ देया था क्योंकि उसमें ज़ाग बन गया था जब आपसे फुरी देर ऐसे रख देंगे तो उसका कंसिस्टेंस सही हो जाता फिर मैंने इसे परें बालों में इस तरह से रूप परे प अच्छे से अप्लाई कर लिया था फिर मैं इसे आधा घंटा ड्राइए होने के लिए दे दूंगी आप देख सकते हैं यह अलोवेरा जल पुरा ड्राइए हो चुका था फिर मैंने एर ओयल लिया तो मैंने इसे कटोरे में ले लिया फिर इसे एक-एक करके इस तरह से बालो पर पूरे हेयर लेंथ और स्केल्प पर अपलाई करेंगे और इसे थोई देर मसाज करेंगे मसाज करने से हमारे स्केल्प का ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होता है जिससे हमारा हेयर प्रोट में मदद करता है और नए हेयर को भी उगाने में यह मदद करता है अगर आप इसे coconut oil के साथ aloe vera gel को लगाते हैं तो आप बाद में hair oil apply करना skip कर सकते हैं लेकिन मैंने पहले aloe vera gel लगाए फिर मैंने इसे dry होने के लिए दिया था फिर मैं इसे hair oil apply कर रही हूँ फिर मैंने जब oil apply कर लिया तो इसे मैं हमेशा मसाज करना कभी नहीं होती हूँ इसे मेरे बाल बहुत ही healthy होते हैं और यह मेरे scalp के blood circulation को improve करता है अगर आप रात में hair massage करके सूते हैं तो आपको बहुत अच्छी नहीं दाती है यह आपके stress को भी कम रहता है मुझे hair oiling करना बहुत पसंद है मैं हफते में कम से कम दो बार hair oiling जरूर करती हूँ और scalp में massage भी करती हूँ आप इस तरह से massage कर सकते हैं फिर आप पूरे बालो को इस तरह से आगे कर लिए और अपने scalp पे इस तरह से massage करते हैं तो आपके बहुत ही healthy हो जाएंगे यह process कभी भी skip ना करें जब भी आप रहे आपे massage करते हैं हम generally अपने scalp के आगे तो massage कर लेते हैं लेकिन बालों के scalp में पीछी massage करना भूल जाते हैं जब massage करना हो जाए तो मैं अपने बालों को अच्छे से बांद लूँगी और पूनी तेल बना लूँगी उसके बाद ही मैं सोती हूं कि मुझे इससे बाल खोल के सोना पसंद नहीं है से hair fall भी होता है अगर मैं दो घंटे के लिए इससे बांद लूँगी फिर मैं सैंपू के मदद से इससे वाश कर लूँगी इसके बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं कि मेरे बाद कितने मैनेजबल सिल्की सुझे हुए और कितने सुंदर लग रहा थे आप्टर वाश आप देख सकते हैं मेरे बाल कितने साइनी, सिल्की और मैनेजबल लग रहा थे आप इसे जरूर ट्राइ करें और आप इसे हफते में दो बार लगा सकते हैं और आप अपने बालोग को हेल्दी बनाए तो लैट सिट इन दिस वीडियो सी यू इन दे नेक्स वीडियो लाइक शेर और सब्सक्राइब